नमस्ते इंडिया। तो अगर आप न्यू आर्किटेक्चरल फर्म खोले हैं तो आप नक्शा का काम अगर पकड़ रहे हैं तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि अपने क्लाइंट से आपको क्या क्या डेटा उठा लेना है, अपने क्लाइंट से क्या क्या आपको पूछ लेना है कि जैसे कि कोई क्लाइंट आता है, ठीक है, तो वो बोलेगा कि मुझे नक्शा बनाना है, तो आपको सबसे पहले बोलना है कि आपका प्लॉट का साइज़ क्या है। तो प्लॉट का साइज़ आपको वो बता देगा कि इतना बाई इतना फीट है, ठीक है। तो अगर आपका प्लॉट स्क्वायर है, रेक्टेंगल है, तो टेंशन लेने वाली बात नहीं है, बट अगर उनका प्लॉट टैपर है तो आप डायरेक्ट उसको autocad में उतारोगे तो वो टैपर ही उतरेगा और आपको पता नहीं चलेगा कि एक इंच इस साइड से भगाना है या इस साइड से भगाना है। तो हमेशा उनका जो अमीन का जो मेजरमेंट रहता है ना, वो एक बार क्रॉस वेरीफाई आपको जरूर करना है, ठीक है। तो उनसे अमीन का भी मेजरमेंट मांगे और आपको एक बार साइट विजिट जरूर करना है नक्शा बनाने से पहले। उससे क्या होगा कि आप साइट विजिट करेंगे तो आप चारों साइड का मेजरमेंट उठा पाएँगे। तो चारों साइड का मेजरमेंट उठाने के बाद अगर Diagonal भी आपको उठाना बहुत ज्यादा कंपलसरी हो जाता है अगर प्लॉट आपका टैपर है तो। तो Diagonal आप उठा लेंगे तो उससे आपके लिए ये फायदा होगा कि autocad पे जैसे ही आप मार्क करेंगे और Diagonal बनाएँगे तो आपका autocad में खुद बता देगा कि किस साइड दो इंच भागा है, तीन इंच भागा है, किस साइड का टैपर प्लॉट है, वो आपका autocad में आ जाएगा। बिना डायगोनली मेजर किए हुए अगर आप प्लॉट का उठाते हैं तो किस साइड भागा हुआ है वो आपको पता नहीं चलता। आप डायरेक्ट स्ट्रेट लाइन लेते हैं 40 इंच 41 इंच और मिला देते हैं। तो एग्जैक्ट प्लॉट में किधर भागा हुआ है वो जानने के लिए डायगोनली उनसे आपको जरूर पूछना है। अगर उनको नहीं पता है तो आप साइट विजिट करके डायगोनली पर्सनली वहाँ पे मेजर कर ले, और नहीं मेजर कर पाते हैं तो आप क्लाइंट को ही बोले, वो ही डायमेंशन आपको मेजर करके दे देंगे अगर आप ऑनलाइन काम कर रहे हो तो। ये पूछने के बाद आपको सबसे पहले उनका रिक्वायरमेंट पूछना है कि आपको रिक्वायरमेंट क्या क्या है। तो वो खुद बोलेगा मुझे टू बी एच के चाहिए, थ्री बी एच के चाहिए। तो आपको ये देखना है कि उस प्लॉट में टू या थ्री बी एच के बनता है। अगर टू बी एच के वो बोल रहे हैं तो आप बोलिए कि नहीं आपका प्लॉट इतना है तो इसमें हम लोग थ्री बी एच के निकाल करके दे देंगे, तो वो एक प्लस पॉइंट रहेगा, ठीक है। उसके बाद अगर वो बोलता है कि नहीं आ, मुझे थ्री बी एच के चाहिए, इस टाइप का चाहिए और ड्राइंग और डाइनिंग कंबाइन चाहिए, ऐसा चाहिए वैसा चाहिए, तो आपको बोलना है कि नहीं आपको ड्राइंग डाइनिंग कंबाइन नहीं, आपको एक सेपरेट रूम हम बना के दे देंगे नक्शा में, ऑफिस रूम टाइप से रहेगा। तो वहाँ पे क्या होगा कि आप मीटिंग वगैरह भी छोटा मोटा आप अपना घर पे रख सकते हैं, अगर डॉक्टर हो, architect हो या फिर कोई भी आपका प्रोफेशन है तो छोटा मोटा मीटिंग भी आप रख सकते हैं, आउट रूम टाइप का एक हम बना देंगे। तो इस टाइप से अगर आप डील आउट करेंगे तो वो नक्शा आपको ही देगा, किसी और को नहीं देगा। तो, तो पहला आपको डायमेंशन वगैरह अच्छे से ले लेना है, दूसरा उनका रिक्वायरमेंट लिख लेना है। रिक्वायरमेंट लिख लेने के बाद आपको पूछना है कि आपको वास्तु में नक्शा चाहिए या नहीं। तो अगर क्लाइंट बोलेगा कि नहीं मुझे Vastushastra में चाहिए तो आपको प्रॉपर Vastushastra के अकॉर्डिंग ही नक्शा बनाना होगा, ठीक है। और अगर क्लाइंट खुद बोलता है, जैसे कि कोई क्लाइंट मुस्लिम कम्युनिटी है या फिर कोई अदर कम्युनिटी है, तो जिनको वास्तु से मतलब नहीं है, वो खुद अगर बोलेगा कि नहीं मुझे Vastushastra में नहीं चाहिए, तब फिर वैसे केस में आप खुद से नक्शा बना सकते हैं। तो वास्तु के बारे में जरूर पूछना है और डायमेंशन आपको जरूर क्लियर कर लेना है और उनका रिक्वायरमेंट जरूर लिखना लिख लेना है। और आपको क्या करना है, नक्शा एक रफ टाइप का पहले बनाना है, एक रफ बना करके उनको दे दीजिए।
वो आइडिया लगा लेंगे कि हाँ ठीक लग रहा है ये वाला। उसके बाद आप उसमें पूरा फुलफिल डिटेल जितना आप कर सकते हैं उतना करके दे दीजिए। बट अगर आपको थोड़ा एक्सपीरियंस हो जाता है, जैसे कि मैं, पहले क्या था कि मैं एक बार रफ स्केच बना देती थी कि देखिए आपका लेआउट इस तरीके से आ रहा है, अगर आपको ठीक लग रहा है तो एक बार देख लीजिए, अदरवाइज इसको हम थोड़ा सा स्विच कर सकते हैं। तो वो बोलेंगे नहीं मुझे लेआउट सही लग रहा है, थोड़ा बहुत साइज वाइज जो भी एडजस्ट करवाना है वो करवा लेंगे। तो उसके बाद फिर उसमें मैं फर्नीचर वगैरह सेट करके प्रॉपर उनको देती थी डिटेल, ताकि वो समझ जाए कि फर्नीचर रखने के बाद उनका रूम में कितना स्पेस बच रहा है, सोफा रखने के बाद कितना स्पेस बच रहा है। तो इस तरीके से आपको भी करना है अगर आप fresher है तो। बट धीरे धीरे अगर आपको एक्सपीरियंस हो गया, जैसे कि अभी मेरे पास कोई डिजाइन आता है तो मैं साइज मांगती हूँ उनसे, साइज वगैरह लेने के बाद डायरेक्ट मैं अपने एंड से जो बेस्ट निकलता है वो बना के मैं दे देती हूँ। वो दे देने के बाद होता क्या है कि अगर क्लाइंट को पसंद आ गया तो वन टेक में नक्शा मेरा फाइनल हो जाता है, और अगर नहीं पसंद आया तो थोड़ा बहुत जो उनके अकॉर्डिंग स्विच वगैरह है वो मैं कर देती हूँ। तो स्टार्टिंग में आपको क्या करना है, रफ स्केच हल्का बना देना है, लाइनिंग कर देना है autocad में, उसके बाद दे देना है। अगर वो पसंद करते हैं तो ठीक, और नहीं पसंद करते हैं तो फिर से आप आउटलाइन कर देंगे तो ज्यादा आपको मेहनत नहीं लगेगा। बट आप डायरेक्ट फाइनल बना के फाइनल देंगे, अगर वो नहीं पसंद करते तो फिर आपको डबल मेहनत करना होगा। तो एज ए fresher आपको इस चीज का ध्यान जरूर देना है, ठीक है। और अगर नक्शा से रिलेटेड आप कुछ भी जानकारी लेना चाहते हैं कि मैम नक्शा में कैसे बनाना है, कैसे स्टार्ट करना है, किस तरीके से हम लोग autocad में नक्शा बना सकते हैं, या फिर नक्शा से रिलेटेड अगर कुछ भी आपको जानकारी चाहिए, या तो Vastushastra है, या तो डायमेंशन का डिटेल हो गया, या तो क्लाइंट ये बोल रहा है अगर मेरा नहीं मैच कर रहा है नक्शा मैं कैसे एडजस्ट करूँ, या फिर कुछ भी आपको प्रॉब्लम हो तो आप मुझे RIYA VERMA civil engineer at the rate Gmail dot com में मेल करें, मैं मेल चेक कर लूंगी और जो भी आपका क्वेरी होगा मैं उसको सॉल्व कर दूंगी। तो गाइज आपको और डिटेल अगर चाहिए इसी तरीके का कि क्लाइंट से हम बात करते हैं और क्लाइंट अगर क्लाइंट जानना चाहता है कि हम कैसे बात करें डिजाइनर से, क्या-क्या मुझे बात करना है नक्शा लेने टाइम, तो वो भी मैं नेक्स्ट video में बना दूंगी। तो गाइज मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। बाय।